ओके, तो फाइनली one piece का एपिसोड 1051 आज संडे के दिन जो है आया। एंड इस एपिसोड के ऊपर भी बात करेंगे कि आखिर ये एपिसोड कैसा था, because मैंने प्रॉमिस किया था कि संडे को भी वीडियो आएगा, एपिसोड के ऊपर रिव्यू करेंगे। लेकिन उससे पहले जैसे कि मैंने कल वाले वीडियो में बोला था कि मैं कुछ कमेंट्स को चुन करके उनके रिप्लाई दूंगा, तो हाँ वो भी किया जाएगा। अब देखो, जिसे जो है रिप्लाई देखना पसंद नहीं है वो वीडियो को यहाँ तक स्किप कर सकता है, जिस वजह से तुम्हारा टाइम वेस्ट ना हो और तुम वीडियो देख सको डायरेक्ट। तो सबसे पहला जो कमेंट किया है वो है at the rate user P I. भाई ये बंदा जो है लिखता है कि is fusion fusion fruit possible like fusion of two things ice and diamond. देखो इस बात का एग्जैक्ट मैं आंसर तो नहीं दे सकता क्योंकि वो डिपेंड करता है ओडा पे। ओडा चाहे तो दिखा सकते हैं, नहीं मन किया तो नहीं दिखा सकते हैं। लेकिन एक टाइम के लिए तुम ही सोचो, ओडा अचानक से भाई नया टाइप का ये कॉन्सेप्ट वाला डेविल फ्रूट पावर हमें ला करके दे दें तो one piece पहली बात तो वो अपने फाइनल सागा में चल रहा है और एंड एंड के टाइम पे तुम यार नया डेविल फ्रूट टाइप ले करके आ रहे हो तो वो अजीब ही हो जाएगा। तो इसी वजह से अकॉर्डिंग टू मी ऐसा मेरे को लगता है कि फिलहाल के टाइम के लिए तो ये नामुमकिन सा है, पर वो ओडा के ऊपर डिपेंड करता है। अब आता है नेक्स्ट सवाल जो कि पूछा है मुगीवारा ने। एंड भाई का कहना है कि भाई one piece फिल्म रेड में शैंक्स ने अपने स्वॉर्ड को फ्लेम से कवर कर रखा था, तो क्या वो Conqueror या आर्मामेंट haki का एडवांस वर्जन था क्या? देख भाई, इस चीज को लेकर के ओडा ने जो है one piece का 4 बिलियन वॉल्यूम सीरीज एक आया था जब one piece movie red release हुआ था उससे पहले ही, तो वहां पर हमें कुछ इंफॉर्मेशन दिए गए थे जहां पर शैंक्स को लेकर के दो इंफॉर्मेशन दिया गया था। पहला ये था कि शैंक्स को killer of colour of observation haki कहा जाता है, मतलब ये हो सकता है कि वो किसी तरीके से एडवांस ऑब्जर्वेशन haki को भी ब्लॉक कर सकता होगा अपने ओपोनेंट का। एंड दूसरा चीज ये बताया गया था कि वो अपने स्वॉर्ड को फ्लेम में चेंज कर सकता है, जिस तरीके से तुमने one piece मूवी रेड में देखा था फ्लेम स्वॉर्ड बना सकता है। अब ऐसा किस वजह से किस तरीके से कर सकता है ये एग्जैक्ट हमें नहीं बताया गया, तो इसका जवाब तुमको फ्यूचर में मिल जाएगा, तो उसके लिए बस तुमको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। लेकिन जहां तक मेरे को लगता है हो सकता है ये किसी तरीका का Conqueror haki हो, because shanks हमारा कोई डेविल फ्रूट यूजर नहीं है। या फिर ऐसा हो सकता है कि शैंक्स का जो स्वॉर्ड है ग्रिफॉन या ग्रिफिन जो भी नाम है, ये हो सकता है किसी खास तरीके का डेविल फ्रूट खाया होगा, because हम सबको पता है one piece के वर्ल्ड में नॉन लिविंग थिंग्स भी डेविल फ्रूट खा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है डेड डेड डेथ ने, bro if I rewatch One Piece is it a good idea? Because इसने बहुत सारी चीजें और सीन्स को ठीक से नहीं देखा, फोकस के साथ जो बातें मुझे तुम्हारे वीडियोस में देख के पता चलती हैं। देखो यार, अगर तुम one piece का एनिमे दोबारा रिवॉच करते हो वो तुम्हारा डिसीजन है, लेकिन अगर तुम रिवॉच करते हो तो कर सकते हो, लेकिन यार उसमें टाइम तुम्हारा बहुत ज्यादा जाएगा। इससे अच्छा मैं तुमको कहूंगा कि तुम one piece का मांगा को फॉलो करो, because जितना तुम यार one piece का 20 एपिसोड देखने में टाइम वेस्ट करोगे उतना तुम यार एक घंटे के अंदर one piece का 10 मांगा चैप्टर पढ़ सकते हो और इससे तुम्हारा टाइम भी बचेगा एंड तुमको डिटेल भी चीजें पता चलेंगी। अब हम सब आते हैं आज के एपिसोड पे। भाई 1051 मैंने मेरे पिछले वीडियो में क्या बोला था कि भाई ऐसा कुछ दिखने वाला है ना जो अभी तक one piece के एनिमे के इतिहास में नहीं दिखा था, एंड वो चीज दिख गया, Luffy vs Kaido का Conqueror haki वाला क्लैश। ये चीज जब मांगा में आया था ना बहुत ज्यादा तबाही मच गया था और मैंने जो है पिछले वीडियो में प्रॉमिस किया था पिछले वीक वाले एपिसोड रिव्यू में कि मैं बताऊंगा कि मैं क्या चीज बताया था जब मांगा में ये आया था। तो मैंने कहा था कि लूफी भले ही बादल फाड़ने वाला भाई ये क्लैश करना सीख गया, मतलब कर पाता है, लेकिन क्या वो एक योंको लेवल हो गया तो नहीं हुआ है। एंड वो चीज आगे जाकर के सच भी हो गया था, because अगर तुम सोच रहे हो कि अभी भी लूफी काइडो के लेवल का है तो नहीं है। लेकिन हाँ, अब से तुमको जो है one piece के एपिसोड में फाइट्स जो है देखने में मजा आएगा। देखो इस एपिसोड का सबसे खतरनाक मोमेंट ये क्लैश ही था। साथ ही साथ इस बार भाई तोई एनिमेशन ने पेसिंग अच्छा किया है, because इन लोगों ने लगभग एक चैप्टर के आसपास कवर किया है, जो कि बहुत बढ़िया बात है। एंड यहाँ पर तुम इस एपिसोड में दो फाइट के रिजल्ट्स भी देख सकते हो, एक नेकोमोमोसी वर्सेस पेरेस्पेरो वाला, दूसरा इनुरासी वर्सेस जैक वाला। क्योंकि जब क्लैश हुआ था तो पूरा आसमान से बादल ही हटा दिया था और इसी के वजह से चांद हमें पूरी तरीके से दिखाई देता है। एंड then जो है नेकोमोमोसी एंड इनुरासी ये दोनों अपने सुलोंग फॉर्म में वापस आ जाते हैं और फिर क्या हाल करते हैं मुझे बताने की जरूरत नहीं है, तुमने एपिसोड देख लिया होगा। हाँ तो यार इसके अलावा जो चीज खास हमें देखने को मिला वो था भाई जोरो एंड सांजी, ये दोनों भी फाइट करते हुए नजर आए हैं। एंड लूफी जब वो क्लैश किया था उसके बाद बाकी के जितने भी one piece के कैरेक्टर्स थे वो सबका हौसला बढ़ गया था। साथ ही साथ जब लूफी ये स्टेटमेंट देता है तो ये स्टेटमेंट के बाद यार सबका हौसला बढ़ ही गया था। एंड देखो लूफी का ये कहना था कि जब तक वो यहाँ पर है तब तक बहुत सारे पॉसिबिलिटीज हैं कि काइडो हारेगा। देखते हैं आगे आने वाले एपिसोड्स में पेसिंग कैसा रहता है, लेकिन ये एपिसोड बहुत ही ज्यादा कमाल का था। प्लस एनिमेशन मेरा फेवरेट मोमेंट था एनिमेशन के मामले में, जब मोमोनोसुके यामाटो के साथ मिल करके वो फ्लेम क्लाउड्स क्रिएट करता है एंड यार वो ओनिगाशिमा को गिरने से बचाने वाला है, because Kaido का प्लान सीधा है भाई, वो ओनिगाशिमा वाला जो आइलैंड है इसको उड़ा के ले जाएगा और सीधे फ्लावर कैपिटल के ऊपर लैंड करवाएगा। इसमें भले ही दुनिया भर की जाने जाए लेकिन वो लैंड करवा के रहेगा। तो फाइनली तुम सब कुछ चीजें देख सकते हो, ये चूतिया बच्चा जो किसी काम का नहीं था ये अब बड़ा जायंट ड्रैगन बन के कुछ काम करने वाला है। साथ ही साथ इस एपिसोड में तुम ओरोची को भी जिंदा देख सकते हो। वैसे ये एपिसोड के बारे में अगर तुम पूछो तो मुझे जो है क्लास पसंद आया एंड ये एपिसोड भी बढ़िया था। one piece का जिस तरीके से इतिहास रहा है एनिमे के मामले में, तो ये एपिसोड बहुत ही ज्यादा मस्त था और इसी वजह से मैं इसको रेटिंग दूंगा नाइन आउट ऑफ टेन का। और तुम सब अपने हिसाब से रेटिंग दे सकते हो, कुछ पूछना है तो वो भी पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में। एंड यार कल के वीडियो का वेट करो बिकॉज कल एक बहुत कमाल का वीडियो आने वाला है और मैं सच बता रहा हूँ वो वीडियो देखने के बाद कोई भी डिसअपॉइंट नहीं होगा। तो कल के वीडियो का वेट करो और हाँ लाइक सब्सक्राइब वाली फॉर्मेलिटी पूरा कर देना। साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहो तो कर सकते हो। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।